नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है 9 सितंबर, दिन शनिवार। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। EOU में Cyber Forensic Lab की होगी स्थापना। Micro finance lending में बिहार देश में अव्वल। पुरानी गाड़ी खरीदनी या बेचनी है तो जाने ये नियम। शिक्षक भर्ती परीक्षा के लिए जारी answer key पर आपत्ति दर्ज करने की तिथि बढ़ी। वनडे वर्ल्ड कप 2023 की अपनी ड्रीम टीम में वीरेंद्र सहवाग ने इन पांच खिलाड़ियों का किया चयन। अब चले बढ़ते हैं बिहार के अब तक की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। ASRB में Principal और सीनियर वैज्ञानिक पदों के लिए आवेदन तिथि बढ़ी। एग्रीकल्चर Scientist recruitment board यानी कि ASRB की ओर से Principal वैज्ञानिक एवं सीनियर वैज्ञानिक के पदों पर भर्ती निकाली गई थी। इस भर्ती के लिए भर्ती बोर्ड की ओर से आवेदन की अंतिम तिथि 8 सितंबर निर्धारित की गई थी, जिसे अब बढ़ाकर 15 सितंबर 2023 तक कर दिया गया है। ऐसे उम्मीदवार जिन्होंने अभी तक आवेदन नहीं किया है वह ASRB की ऑफिशियल वेबसाइट asrb.org.in पर जाकर 15 सितंबर तक आवेदन कर सकते हैं। इसके लिए अगर शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो इस भर्ती में शामिल होने के लिए उम्मीदवारों को पदानुसार संबंधित क्षेत्र में degree, diploma, post graduation degree, PhD किया होना अनिवार्य है। बता दें कि इस भर्ती के तहत तीन सौ अड़सठ पदों को भरा जाएगा। वहीं इससे जुड़ी अधिक जानकारी के लिए अभ्यर्थी जारी किए गए अधिसूचना को देख सकते हैं। जन्म प्रमाण पत्र इसलिए है बेहद जरूरी। किसी बच्चे के जन्म होने के बाद उस बच्चे का जन्म प्रमाण पत्र बनवाना बहुत जरूरी है। बता दें कि इस बारे में बिहार सरकार के योजना एवं विकास विभाग के अर्थ एवं सांख्यिकी निदेशालय के द्वारा यह जानकारी दी गई है कि जन्म रजिस्ट्रेशन की क्यों जरूरत पड़ती है। इसके तहत जन्म प्रमाण पत्र जन्म की तारीख एवं स्थान का प्रमाणिक जानकारी है। इसकी आवश्यकता स्कूल में दाखिला के समय पासपोर्ट आदि बनाने में, आधार कार्ड, राशन कार्ड एवं ड्राइविंग लाइसेंस बनवाने में और इसके अलावा अन्य सभी प्रकार के सरकारी योजनाओं में भी इसका लाभ प्राप्त होता है। बता दें कि इससे जुड़ी अधिक जानकारी के लिए संबंधित जिला के सांख्यिकी पदाधिकारी सह अपर किला रजिस्ट्रार से संपर्क करें। Bihari Birthday Special में आज हम बात करेंगे Tathagata Avatar तुलसी के बारे में। Tathagata Avatar तुलसी का जन्म आज ही के दिन उन्नीस सौ सत्तासी को हुआ था। यह एक भारतीय भौतिक विज्ञानी और पूर्व प्रतिभाशाली बालक हैं। उन्होंने 9 साल की उम्र में हाई स्कूल की पढ़ाई पूरी की, 11 साल की उम्र में बीएससी और 12 साल की उम्र में Patna साइंस कॉलेज से एमएससी की डिग्री हासिल की। अगस्त 2009 में उन्होंने 21 वर्ष की आयु में भारतीय विज्ञान संस्थान बैंगलोर से पीएचडी की उपाधि प्राप्त की। जुलाई 2010 में उन्हें आईआईटी मुंबई के अनुबंध पर सहायक प्रोफेसर के पद की पेशकश की गई थी। उनका रोजगार 2019 में समाप्त कर दिया गया। 2001 में उन्हें व्यापक सार्वजनिक ध्यान मिला जब उन्हें जर्मनी में नोबेल पुरस्कार विजेताओं के सम्मेलन में भाग लेने के लिए भारत सरकार के विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग द्वारा शॉर्टलिस्ट किया गया था। उन्हें एक बार टाइम मैगजीन ने सबसे प्रतिभाशाली एशियाई युवाओं में से एक के रूप में सम्मानित किया था। साइंस ने उन्हें सुपर टीन, द टाइम्स ने उन्हें फिजिक्स प्रोडिजी, द वीक ने मास्टर माइंड और आउटलुक ने सबसे बुद्धिमान भारतीयों में से एक के रूप में सूचीबद्ध किया था। 14 जून 2007 को इटली के मिलानो में अल गोर के सम्मान में रात्रि भोज के लिए लुसियानो बेनेटेन द्वारा आमंत्रित किया गया था। तथागत की कहानी को नेशनल ज्योग्राफिक चैनल द्वारा माई ब्रिलियंट ब्रेन कार्यक्रम में प्रदर्शित किया गया था। इंडियाज जीनियस नामक एपिसोड 13 दिसंबर 2007 को प्रसारित किया गया था और इसकी मेजबानी बॉलीवुड अभिनेत्री कोंकणा सेन शर्मा ने की थी। EOU में Cyber Forensic Lab की होगी स्थापना। इन दिनों बिहार में साइबर क्राइम के मामलों में लगातार बढ़ोतरी हो रही है। ऐसे में इन साइबर क्राइम पर नकेल कसा जा सके और इन मामलों की समुचित जांच की जा सके, इसको लेकर फॉरेंसिक साइंस लैब के तर्ज पर आर्थिक अपराध इकाई में राज्य का पहला Cyber Forensic Lab का स्थापना किया जाएगा। इसके लिए EOU की ओर से कवायद भी शुरू कर दी गई है। बता दें कि इस लैब में उन्नत सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर लगाए जाएंगे ताकि साइबर क्राइम से जुड़ी तमाम मामलों का समाधान हो सके। इसके साथ ही EOU में 3 से 4 साइबर मोबाइल लैब भी स्थापित किए जाएंगे ताकि उसकी मदद से किसी भी अन्य जिलों में जाकर भी साइबर मामलों से जुड़े क्राइम की जांच की जा सके। इसको लेकर EOU के एडीजी नैयर हसनैन के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि एक छत के नीचे अत्याधुनिक सुविधाओं वाले कॉल सेंटर, प्रशिक्षण केंद्र, साइबर प्रयोगशाला समेत अन्य सभी सुविधाएं मौजूद होंगी। शिक्षक भर्ती परीक्षा के लिए जारी answer key पर आपत्ति दर्ज करने की तिथि बढ़ी। अगर आप भी उन अभ्यर्थियों में से हैं जो बिहार लोक सेवा आयोग की ओर से ली गई बिहार शिक्षक भर्ती परीक्षा में भाग लिए थे तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि आयोग की ओर से इस परीक्षा को लेकर जारी किए गए answer key पर आपत्ति दर्ज करने की तिथि को बढ़ाकर 11 सितंबर तक कर दिया गया है, जबकि पहले आपत्ति दर्ज करने की अंतिम तिथि 7 सितंबर तक ही निर्धारित की गई थी। ऐसे में अगर आप भी किसी उत्तर से संतुष्ट नहीं हैं और आपत्ति दर्ज करना चाहते हैं तो अब आप 11 सितंबर तक अपनी आपत्ति दर्ज करवा सकते हैं। इसके लिए अभ्यर्थियों को BPSC की आधिकारिक वेबसाइट bpsc.bih.nic.in पर जाना होगा। बता दें कि इन्हीं आपत्तियों के आधार पर ही आयोग की ओर से फाइनल answer key जारी की जाएगी। पुरानी गाड़ी खरीदनी या बेचनी है तो जाने ये नियम। अगर आप भी पुरानी गाड़ी खरीदने या बेचने की सोच रहे हैं तो यह खबर आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। दरअसल अब पुरानी गाड़ी खरीदने और बेचने के नियम में नई मोटर वाहन नियमावली के तहत कुछ बदलाव किए गए हैं ताकि ग्राहकों के साथ धोखाधड़ी न हो सके। बता दें कि परिवहन विभाग के द्वारा नियम में किए गए बदलाव के अनुसार अब पुरानी वाहनों की खरीद बिक्री निबंधित डीलर के द्वारा ही की जा सकती है। इसके लिए वाहन डीलर को जिला परिवहन कार्यालय से निबंधन कराना अनिवार्य होगा। वहीं कारोबारी पुराने गाड़ियों की खरीद बिक्री तब आसानी से कर पाएंगे जब उन्हें वैध प्राधिकार प्रमाण पत्र मिल जाएगा। मालूम हो कि नई व्यवस्था में डीलरों की जवाबदेही तय की गई है। इसको लेकर विभाग के सचिव संजय कुमार अग्रवाल के द्वारा कहा गया है कि नियम में बदलाव करने का मुख्य कारण पुरानी गाड़ियों के व्यापार में पारदर्शिता लाना है। उन्होंने बताया कि वाहन बेचने के बाद वाहन मालिक को इसकी ऑनलाइन सूचना निर्धारित प्रपत्र में देनी होगी। वहीं वाहन खरीदने के बाद इसकी सूचना परिवहन मालिक को ऑनलाइन परिवहन विभाग को देनी होगी। Micro finance lending में बिहार देश में अव्वल। कोरोना के बाद छोटे कर्ज लेने वालों की संख्या में काफी बढ़ोतरी हुई है, जिसमें बिहार देश में अव्वल है। बता दें कि एक ताजा रिपोर्ट से यह जानकारी निकलकर सामने आई है कि भारत में सबसे अधिक सूक्ष्म उधार लेने वाला राज्य बिहार बन गया है। पिछली तिमाही की तुलना में मार्च तिमाही में बिहार की छोटे कर्ज लेने की उधारी अड़तालीस हजार नौ सौ करोड़ रुपए थी, जो कि कुल पोर्टफोलियो का चौदह प्रतिशत था। बता दें कि बिहार में एनबीएफसी के एक अकाउंट पर औसत लोन सत्ताईस हजार रुपए है। वहीं अगर हम बात करें छोटे कर्ज लेने वाले टॉप दस राज्य में, तो इसमें सबसे पहले स्थान पर जहां बिहार है, तो वहीं दूसरे स्थान पर तमिलनाडु, तीसरे पर उत्तर प्रदेश, चौथे पर कर्नाटक, पांचवें पर पश्चिम बंगाल, छठे पर महाराष्ट्र, सातवें पर मध्य प्रदेश, आठवें पर उड़ीसा, नौवीं पर राजस्थान, तो वहीं दसवें नंबर पर केरल शामिल है। इन सभी दस राज्यों की हिस्सेदारी इस तरह के पूरे देश के कर्ज में पचासी प्रतिशत है। बिहार राज्य प्रवासी मजदूर दुर्घटना अनुदान योजना के तहत मिलते हैं इतने अनुदान। बिहार सरकार के श्रम संसाधन विभाग के द्वारा बिहार राज्य प्रवासी मजदूर दुर्घटना अनुदान योजना के तहत बिहार राज्य के 18 से पैंसठ वर्ष आयु वर्ग वाले प्रवासी मजदूर जो राज्य से बाहर अन्य प्रांतों या विदेशों में जीविकोपार्जन के उद्देश्य से प्रवास कर रहे हैं, उन्हें रेल एवं सड़क दुर्घटना या किसी अन्य तरह की दुर्घटना के फलस्वरूप अस्थायी एवं अस्थायी अपंगता की स्थिति में अनुदान दिए जाने का प्रावधान है। साथ ही दुर्घटना मृत्यु होने पर उनके वैध आश्रितों को आर्थिक सहायता प्रदान की जाती है, जिसके तहत दुर्घटना मृत्यु की स्थिति में दो लाख रुपए मृतकों के आश्रितों को अनुदान के रूप में दिए जाते हैं। तो वहीं स्थायी अपंगता की स्थिति में एक लाख रुपए और आंशिक अपंगता की स्थिति में पचास हजार रुपए अनुदान के रूप में दिए जाते हैं। ऐसे में अनुदान लेने हेतु आवेदक स्वयं अथवा उनके आश्रित बिहार लोक सेवा का अधिकार अधिनियम दो हजार पंद्रह के अंतर्गत आरटीपीएस काउंटर अथवा ऑनलाइन पोर्टल के माध्यम से आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि आवेदन का निपटारा चौवालीस दिनों में किया जाता है। वहीं इस योजना के प्रभारी पदाधिकारी सभी जिले के श्रम अधीक्षक होते हैं। इस योजना के अंतर्गत स्वयं से लगाए चोट, नशे के कारण लगा चोट और मृत्यु एवं आपराधिक गतिविधियों में हुए क्षति और मृत्यु शामिल नहीं होते। मानसिक स्वास्थ्य और चिकित्सा सुविधाओं के नियमावली पर Patna हाईकोर्ट ने की सुनवाई। बीते दिन Patna हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश न्यायमूर्ति के विनोद चंद्रन और न्यायमूर्ति पार्थ सारथी की खंडपीठ के द्वारा मानसिक स्वास्थ्य और चिकित्सा सुविधाओं को लेकर बनाई गई नियमावली पर अधिवक्ता आकांक्षा मालवीय की ओर से दायर लोकहित याचिका पर सुनवाई की गई। इस दौरान कोर्ट के द्वारा राज्य सरकार को निर्देश दिया गया कि इस मामले को लेकर तीन सप्ताह के भीतर हलफनामा दायर किया जाए। बता दें कि इस मामले को लेकर राज्य सरकार के द्वारा कोर्ट को बताया गया कि इस मामले में नियमावली बना ली गई है, जिस पर कोर्ट की ओर से हलफनामा दायर करने का निर्देश दिया गया। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि अब इस मामले पर अगली सुनवाई कोर्ट के द्वारा तीन सप्ताह बाद की जाएगी। इससे पहले याचिकाकर्ता की ओर से कोर्ट को बताया गया था कि राज्य में मानसिक रोगियों के इलाज के लिए सुविधा संपन्न अस्पताल नहीं है।
गांधी सेतु पर अगले साल से देना होगा टोल टैक्स। महात्मा गांधी सेतु में जिस टोल टैक्स को लेना वर्ष 2012 में बंद कर दिया गया था, उसे अब एक बार फिर से शुरू किया जाने वाला है, जो कि अगले साल से शुरू होगा। बता दें कि यह टोल टैक्स महात्मा गांधी सेतु के मरम्मत पर होने वाली खर्च है। इसको लेकर केंद्रीय सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्रालय के द्वारा निर्णय ले लिया गया है। इस बारे में केंद्रीय सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्रालय के क्षेत्रीय पदाधिकारी अनिल कुशवाहा के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि नए पुल का निर्माण कार्य को वर्ष 2024 तक पूरा करने का लक्ष्य रखा गया है। इसके बाद टोल टैक्स वसूलने की शुरुआत हो जाएगी। मालूम हो कि इस पुल के निर्माण में कुल पैंतीस सौ करोड़ रुपए की राशि खर्च हो रही है। वहीं टोल प्लाजा हाजीपुर की तरफ होगा, यहाँ पर 16 लेन का सड़क होगा। वहीं Patna की तरफ 8 लेन की सड़क होगी। बिहार के पर्यटन में आज हम बात करेंगे पावापुरी जल मंदिर के बारे में। यह जल मंदिर पावापुरी में स्थित है। यह स्थान भगवान महावीर के निर्वाण प्राप्ति के लिए विख्यात है। यह मंदिर जैन धर्म के अनुयायियों के लिए अति पवित्र माना जाता है। जल मंदिर उस स्थान को चिन्हित करता है जहां भगवान महावीर का अंतिम संस्कार किया गया था। कहा जाता है कि उनके अंतिम संस्कार की चिता से राख की बड़ी मांग थी। जल मंदिर जैसा कि नाम से पता चलता है कि कमल के साथ खिलने वाली झील के बीच में एक मंदिर है। सुंदर मंदिर का मुख्य देवता भगवान महावीर की बहुत पुरानी चरण पादुका है। यह उस स्थान का प्रतीक है जहां भगवान महावीर के पार्थिव शरीर का अंतिम संस्कार किया गया था। मान्यता है कि इस मंदिर का निर्माण भगवान महावीर के बड़े भाई राजा नंदीवर्धन ने करवाया था, जिसका समय समय पर जीर्णोद्धार होता रहा है। वर्तमान संरचना संगमरमर से बनी है और कमल के फूल से भरे तालाब के बीचों बीच है। यह मंदिर लाल बलुआ पत्थर से बने 600 फीट लंबे पुल के माध्यम से सुलभ है। मंदिर के अंदर भगवान महावीर और उनके शिष्यों के पैरों के निशान है। इस मंदिर के शांत एवं मनोरम वातावरण मन को भाव विभोर कर देते हैं। BPSC उनहत्तरवीं संयुक्त पीटी परीक्षा का एडमिट कार्ड इस दिन होगा जारी। अगर आप भी उन अभ्यर्थियों में से हैं जो बिहार लोक सेवा आयोग की ओर से आयोजित किए जाने वाले BPSC उनहत्तरवीं संयुक्त प्रारंभिक परीक्षा में भाग लेने वाले हैं, तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि इसकी परीक्षा 30 सितंबर को आयोजित की जाएगी, जो 12 बजे से दोपहर 2 बजे तक होगी। ऐसे में इस परीक्षा में शामिल होने वाले अभ्यर्थियों के लिए ई एडमिट कार्ड परीक्षा से 10 दिन पहले यानी कि 20 सितंबर को आयोग के आधिकारिक वेबसाइट bpsc.bih.nic.in पर अपलोड कर दिए जाएंगे, जहां से अभ्यर्थी डाउनलोड कर सकते हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस परीक्षा में शामिल होने के लिए 2.70 लाख अभ्यर्थियों के द्वारा आवेदन किया गया है, जो कि सड़सठवीं संयुक्त प्रारंभिक परीक्षा और अड़सठवीं संयुक्त प्रारंभिक परीक्षा में शामिल होने के लिए आवेदन किए गए अभ्यर्थियों की संख्या में काफी कम है। बता दें कि मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार BPSC उनहत्तरवीं संयुक्त पीटी परीक्षा के लिए राज्य के 34 जिलों में केंद्र बनाने की बात चल रही है।
राज्यपाल आर्लेकर ने सीनियर एशियन सैबो चैंपियनशिप विजेता को किया सम्मानित। बीते दिन बिहार के राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर के द्वारा राजभवन में कजाकिस्तान में आयोजित सीनियर एशियन सैबो चैंपियनशिप में भारतीय टीम में शामिल होकर बिहार की जिन दो बेटियों के द्वारा अपने नाम कांस्य पदक किया गया है, उन्हें सम्मान देकर सम्मानित किया गया। वहीं इन दोनों खिलाड़ियों का खेल प्राधिकरण के द्वारा भी खेल सम्मान समारोह में सम्मानित किया गया था। बता दें कि राज्यपाल के द्वारा उनसे मुलाकात कर उनका हौसला बढ़ाते हुए अंग वस्त्र दिया गया। मालूम हो कि जिन दो लड़कियों को सम्मानित किया गया है उनमें patna की अभिलाषा कुमारी, जिसने चौवन किलोग्राम स्पर्धा में कांस्य पदक जीता, तो वहीं दूसरी भागलपुर की चांदनी कुमारी है, जिन्होंने वर्ल्ड जुजुत्सु प्रतियोगिता में कांस्य पदक जीता है। राजभवन की ओर से खिलाड़ियों को हर संभव मदद देने की बात कही गई है। बिहार के पैक्सों में पेट्रोल पंप खोलने के लिए इस दिन तक करें आवेदन। अगर आप भी पेट्रोल पंप के मालिक बनना चाहते हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि सहकारिता विभाग की ओर से राज्य के पैक्सों में पेट्रोल पंप खोलने के लिए आवेदन मांगे गए हैं, जिसकी अंतिम तारीख 27 सितंबर 2023 तक निर्धारित की गई है। इस बारे में विभाग की ओर से सभी जिला सहकारिता पदाधिकारियों को निर्देश दे दिया गया है। हालांकि इसके लिए कुछ मानक भी निर्धारित किए गए हैं, जिसके पेट्रोल पंप खोलने के लिए पालन करना अनिवार्य है, जिसके तहत पैक्सों के पास पेट्रोलियम कंपनियों की जरूरतों के अनुसार सड़क किनारे निर्धारित जमीन होनी चाहिए। पैक्स लीज पर भी जमीन को ले सकते हैं। इसके अलावा पैक्स के पास बड़ी पूंजी का होना भी अनिवार्य है। वहीं नियमित रिटेल खोलने के लिए आउटलेट राष्ट्रीय और राज्य राजमार्गों पर, जबकि ग्रामीण रिटेल आउटलेट ग्रामीण क्षेत्रों में होते हैं। इससे जुड़ी सारी जानकारी पेट्रोलियम कंपनी के पोर्टल www.petrolpumpdealerchayan.in/petrol-2023 पर मौजूद है। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन को लेकर के के पाठक को BPSC अध्यक्ष का जवाब। BPSC शिक्षक बहाली के डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन प्रक्रिया में टीचर्स की लगाई गई ड्यूटी को लेकर बिहार सरकार के शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक के द्वारा BPSC को पत्र लिखकर इसका जवाब मांगा गया था और उन टीचरों की ड्यूटी खत्म करने की बात कही गई थी। वहीं अब BPSC चेयरमैन अतुल प्रसाद के द्वारा बीते दिन अपने सोशल मीडिया पर एक पोस्ट कर शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक का नाम लिए बिना उन पर निशाना साधने का काम किया गया है। उन्होंने एक्स पर, जो कि पूर्व में ट्विटर हुआ करता था, उस पर ट्वीट कर कहा है कि सरकार अपने अधिकारियों की नियुक्ति करती है और बाद में बदलाव करती है, इससे हमें कोई सरोकार नहीं है। लेकिन जिस बहाने जिन तत्वों ने हमारे टीआरई टीवी को रद्द कराने की कोशिश की, उन्हें और अधिक प्रयास करना चाहिए। बिहार के कई जिलों में वज्रपात की संभावना। बिहार में मौसम का मिजाज बदला बदला सा है। प्रदेश के अलग अलग हिस्सों में बारिश जैसे हालात हैं। प्रदेश में बादलों की आवाजाही से गर्मी और उमस बनी हुई है, जिससे लोगों को परेशानी का सामना करना पड़ रहा। मौसम विभाग की तरफ से जारी अपडेट के अनुसार मानसून ट्रफ रेखा बीकानेर, गुना, मंडला, रायपुर से होते हुए दक्षिण पूर्व की ओर पश्चिम मध्य बंगाल की खाड़ी तक प्रभावी है। बता दें कि मौसम विभाग की तरफ से नौ सितंबर को लेकर जारी अपडेट के अनुसार प्रदेश के अधिकांश जिलों के उत्तर पश्चिम, उत्तर मध्य और दक्षिण के जिलों में एक या दो स्थानों में वज्रपात के साथ मेघ गर्जन होने की संभावना है। वहीं kaimur, rohtas, पश्चिम चंपारण और पूर्वी चंपारण जिलों के एक या दो स्थानों में भारी बारिश होने की संभावना है। वहीं 10 सितंबर को लेकर जारी अपडेट के अनुसार प्रदेश उत्तरी एवं दक्षिणी पश्चिम के जिलों में एक या दो स्थानों में वज्रपात के साथ मेघगर्जन होने की संभावना जताई गई है। बॉलीवुड सिंगर प्रिया मलिक को बिहार का ये व्यंजन है बेहद पसंद। बिहार के मशहूर बॉलीवुड सिंगर प्रिया मलिक जन्माष्टमी के मौके पर बिहार की राजधानी patna पहुंची थी। इस दौरान उन्होंने एक प्रतिष्ठित चैनल ईटीवी से बात करते हुए बिहार को लेकर अपनी प्रतिक्रिया दी। उन्होंने कहा कि मेरी जन्मभूमि बिहार ही है, इसलिए बिहार के लोगों और यहाँ की मिट्टी से मेरा खास लगाव है। मैं यहाँ जब भी आती हूँ मुझे मेरा बचपन याद आ जाता। उन्होंने कहा कि बिहार का फेमस लिट्टी चोखा है, लेकिन मुझे इससे ज्यादा चूड़ा और घुगनी पसंद है। ये ऐसा व्यंजन है जो मुझे चौबीस घंटा मिले तो मैं खा लूँ। उन्होंने कहा कि बिहार के अचार का स्वाद काफी अच्छा होता है, इसलिए मुझे खट्टा खाना भी काफी पसंद है। वैसे यहाँ का हर व्यंजन लजीज होता है, यहाँ के व्यंजन में कोई कमी नहीं है और मैं खाती पीती घर से हूँ, ये मुझे देखकर ही पता चलता है। दस लाख की विदेशी शराब के साथ एक तस्कर गिरफ्तार। बिहार में पूर्ण रूप से शराबबंदी है, इससे तो हम सभी वाकिफ है, लेकिन इसके बावजूद भी आए दिन हमें शराब तस्करी से जुड़े मामले सुनने को मिलते रहते हैं। हालांकि इन पर नकेल कसने के लिए उत्पाद विभाग की ओर से जी तोड़ कोशिश की जा रही, लेकिन इसके बावजूद भी इन मामलों में कुछ खास कमी देखने को नहीं मिल रही। उल्टा शराब तस्करों के द्वारा तस्करी के लिए आए दिन नए नए तरीकों का निजात किया जा रहा है। बता दें कि ताजा मामला बिहार के गोपालगंज जिले के कुचायकोट थाना क्षेत्र के बलथरी चेक पोस्ट का है, जहां उत्पाद विभाग की पुलिस के द्वारा इंस्पेक्टर मनोज कुमार के नेतृत्व में किए जा रहे वाहन जांच के दौरान यूपी की तरफ से आ रही एक कार यूपी चौदह सीई सात पाँच सात दो नंबर की कार से छियालीस कार्टून हरियाणा निर्मित विदेशी शराब की आठ सौ तीन बोतल बरामद की गई है, जिसकी कीमत दस लाख रुपए से अधिक बताई जा रही है। इस दौरान पुलिस के द्वारा एक तस्कर की भी गिरफ्तारी की गई है, जिसकी पहचान सिकंदराबाद में कमांड एओसी सेंटर में तैनात केशव कुमार चौधरी के रूप में की गई है। बता दें कि इस बात की जानकारी उत्पाद अधीक्षक राकेश कुमार के द्वारा दी गई। स्कूलों में 30 सितंबर तक मनेगा राष्ट्रीय पोषण माह। मध्याह्न भोजन योजना के निदेशक मिथिलेश मिश्र के द्वारा केंद्र सरकार के निर्देश के आलोक में राज्य के सभी जिलों को पत्र भेज निर्देश जारी कर यह जानकारी दे दी गई है कि राज्य के सभी स्कूलों में 30 सितंबर तक राष्ट्रीय पोषण माह 2023 का आयोजन किया जाएगा, जिसमें प्रत्येक दिन स्कूल में अलग अलग गतिविधियां आयोजित की जाएंगी, जिसके तहत 11 सितंबर को सभी चेतन सत्र के दौरान पोषण पर शपथ लेंगे, जिसमें समय पर भोजन करने, साफ सफाई पर ख्याल रखने, हरी सब्जियां और फल खाने की शपथ लेंगे। उसके बाद 15 सितंबर को शिक्षा चौपाल में पंचायत प्रतिनिधियों और अभिभावकों को बुलाकर पोषण पर बात किया जाएगा। 16 सितंबर को पोषण पर निबंध, चित्रकारी आदि प्रतियोगिता का आयोजन, 20 को स्कूलों में खाली जगहों पर पोषण वाटिका की संरचना तैयार की जाएगी। 22 को शहीद हुए वीरों की गाथाओं को बच्चों को बताया जाएगा। 23 को पंचायत स्तर पर आम सभा आयोजित होगी। 25 को स्कूल में एनीमिया से बचाव की चर्चा की जाएगी। 26 को किशोरी बालिकाओं के बीच आयरन फोलिक एसिड गोली वितरण किया जाएगा। 27 को माहवारी स्वच्छता पर परामर्श और 26-30 सितंबर को एनीमिया कैंप का आयोजन और हीमोग्लोबिन की जांच की जाएगी।
विधानसभा उपचुनाव में चार सीटों पर बीजेपी को मिली हार। बीते दिन छह राज्यों के सात विधानसभा सीटों पर उपचुनाव की घोषणा हुई, जिसमें बीजेपी का कमल तीन विधानसभा सीटों पर खिला है, जबकि बाकी के चार सीटों पर शेष विपक्षी पार्टियों का दबदबा देखने को मिला। कई सीटों पर कांटे की टक्कर देखने को मिली तो कई सीटों पर पार्टियों को एक तरफा जीत मिली है। इधर त्रिपुरा के बोक्सानगर और धनपुर विधानसभा की सीटों पर हुए उपचुनाव में सत्तारूढ़ बीजेपी को जीत मिली है, तो वहीं उत्तराखंड के बागेश्वर सीट पर भी बीजेपी का दबदबा देखने को मिला। इसके बाद की बाकी सीटों पर शेष विपक्ष का कब्जा रहा, जिसमें पश्चिम बंगाल की धूपगुड़ी सीट पर ममता बनर्जी की पार्टी जीतने में सफल रही, तो वहीं उत्तर प्रदेश की घोसी सीट, जो कि एनडीए और इंडिया के बीच में चुनाव लड़ा गया था, इसमें सपा को जीत मिली है, जबकि झारखंड की डुमरी सीट पर झारखंड मुक्ति मोर्चा को जीत मिली है। वहीं केरल की पुत्तुपल्ली सीट पर कांग्रेस के उम्मीदवार को जीत मिली है। इन छह राज्यों के सात सीटों पर हुए उपचुनाव में तीन सीटों पर बीजेपी को जीत मिली, तो वहीं चार सीटों पर शेष भारत को जीत मिली है। उपचुनाव से पहले इन सीटों को लेकर यह कहा जा रहा था कि यह आगामी लोकसभा चुनाव के लिए लिटमस टेस्ट होगा। ऐसे में अब देखना है कि इस उपचुनाव का लोकसभा चुनाव पर कितना प्रभाव पड़ता है। वनडे वर्ल्ड कप 2023 की अपनी ड्रीम टीम में वीरेंद्र सहवाग ने इन पांच खिलाड़ियों का किया चयन। भारत के पूर्व सलामी बल्लेबाज वीरेंद्र सहवाग के द्वारा एक दिवसीय विश्व कप के लिए अपनी ड्रीम वनडे इलेवन के पहले पांच खिलाड़ी का चयन किया गया। उन्होंने ये चयन आईसीसी से बातचीत के दौरान किया। बता दें कि उनके इस पांच खिलाड़ियों में तीन भारतीय तो वहीं एक ऑस्ट्रेलियाई खिलाड़ी और एक न्यूजीलैंड के खिलाड़ी शामिल हैं, जिसमें भारतीय टीम से जिन तीन खिलाड़ियों का चयन किया गया है उनमें कप्तान रोहित शर्मा, दिग्गज बल्लेबाज विराट कोहली और तेज गेंदबाज जसप्रीत बुमराह के नाम शामिल है। वहीं सहवाग की ओर से जिन एक ऑस्ट्रेलियाई खिलाड़ी को चयन किया गया है उसमें ऑस्ट्रेलिया के सलामी बल्लेबाज डेविड वार्नर के नाम शामिल हैं। इसके अलावा एक न्यूजीलैंड के खिलाड़ी में विकेट कीपर बल्लेबाज ग्लेन फिलिप्स को शामिल किया गया है। भारत के इतिहास में आज की तारीख है कई कारणों से दर्ज। प्रसिद्ध भारतीय क्रांतिकारी जतेंद्र नाथ सान्याल और अंग्रेजों के बीच 1915 में उड़ीसा के कापटेवाड़ा में संघर्ष हुआ। अलीगढ़ का 1920 में Anglo Oriental College Aligarh Muslim विश्वविद्यालय में रूपांतरित हो गया। भारत में 1924 को कोहाट दंगे हुए। भारत की संविधान सभा ने उन्नीस सौ उनचास में हिंदी को राज्य भाषा के रूप में स्वीकार किया। जोगेंद्र नाथ हजारिका मुख्यमंत्री का पद उन्नीस सौ उन्नासी में ग्रहण किए। भारत के महेश भूपति तथा जापान की आर्क सुगियामा की जोड़ी ने उन्नीस सौ निन्यानवे में अमेरिकी ओपन का मिश्रित युगल खिताब जीता। हिंदी हिंदी साहित्य के मूर्धन्य रचनाकार तथा लोक वार्ताकार डॉक्टर अर्जुन दास केसरी को 2008 में साहित्य महोपाध्याय अलंकरण प्रदान करने की घोषणा की गई। सर्वोच्च न्यायालय ने 2008 में सीबीआई को पंजाब और हरियाणा उच्च न्यायालय के दो जजों निर्मल यादव और निर्मल जीत कौर से 15 लाख रुपए के घूस कांड में पूछताछ की इजाजत दी। रेल मंत्रालय ने 2009 में गृह मंत्रालय की तर्ज पर अपने कर्मचारियों के लिए बायोमेट्रिक पहचान प्रणाली शुरू करने की घोषणा की। प्रसिद्ध हिंदी लेखक और नाटककार भारतेंदु हरिश्चंद्र का जन्म 1850 को हुआ था।
नोबेल पुरस्कार विजेता जर्मन भौतिकविद हंस जियोर्ग डेहमल का जन्म 1922 में हुआ। हिंदी के प्रसिद्ध रचनाकार कांति कुमार जैन का जन्म 1932 को हुआ था। बॉलीवुड के प्रसिद्ध अभिनेता अक्षय कुमार का जन्म उन्नीस सौ सड़सठ को हुआ था। भारतीय सैनिक विक्रम बत्रा का जन्म उन्नीस सौ चौहत्तर को हुआ था। भारत के प्रसिद्ध उपन्यासकार, कहानीकार, निबंधकार, नाटककार, क्रांतिकारी, पत्रकार राम वृक्ष बेनीपुरी का निधन उन्नीस सौ अड़सठ को हुआ था। वाइल्ड में आज हम बात करेंगे जी बीस समिट के बारे में। सोशल मीडिया पर कई सूचनाएं वायरल होती है, लेकिन सभी सच हो ये जरूरी नहीं है। इसी कड़ी में आज हम बात करेंगे जी बीस समिट के बारे में। दरअसल पीआईबी ने अपने एक ट्वीट में लिखा है कि जी बीस समिट से पहले विभिन्न स्थानों पर पीएम नरेंद्र मोदी की लोकप्रियता रेटिंग के विज्ञापन वाले होर्डिंग्स लगाए गए हैं। पीआईबी ने अपने ट्वीट में आगे लिखा है कि दावा फर्जी है, यह एक पुराना होर्डिंग है और जी बीस से असंबंधित है। व्हाट्सएप में जल्द आपको इंस्टेंट वीडियो मैसेज के लिए मिलेगा ये खास ऑप्शन। व्हाट्सएप समय समय पर ऐप में नए फीचर्स यूजर एक्सपीरियंस को बेहतर बनाने के लिए जोड़ता है। कंपनी यूजर्स को इंस्टेंट वीडियो मैसेज से जुड़ा एक खास ऑप्शन एंड्रॉइड और आईओएस पर देने वाली है। फिलहाल ये ऑप्शन कुछ बीटा टेस्टर्स के पास मौजूद है। इस अपडेट की जानकारी व्हाट्सएप के डेवलपमेंट पर नजर बनाए रखने वाली वेबसाइट डब्ल्यू ए बीटा इन्फो ने शेयर की है। वेबसाइट के मुताबिक company instant video message feature को डिसेबल करने का ऑप्शन जल्द यूजर्स को देने वाली है, यानी आप इंस्टेंट वीडियो मैसेज को सेटिंग में जाकर ऑफ कर पाएंगे। इससे होगा ये, जब आप किसी को वॉइस नोट भेजना चाहेंगे तो वीडियो मैसेज का ऑप्शन आपके सामने नहीं आएगा और आप फौरन मैसेज को रिकॉर्ड कर पाएंगे। अभी डिसेबल ऑप्शन ना होने की वजह से इंस्टेंट वीडियो मैसेज का ऑप्शन डिफॉल्ट रूप में सामने आ जाता है और लोगों को ऑडियो के लिए इसे स्विच करना पड़ता है। हफ्ते के आखिरी कारोबारी दिन निफ्टी 19,800 के ऊपर हुआ बंद। हफ्ते के आखिरी कारोबारी दिन यानी कि बीते दिन बाजार में तेजी देखने को मिली। बता दें कि बीते दिन निफ्टी 19,800 के ऊपर बंद हुआ। कारोबार के अंत में सेंसेक्स तीन सौ तैंतीस दशमलव तीन पाँच अंक या शून्य दशमलव पाँच शून्य फीसदी की बढ़त के साथ छियासठ हजार पाँच सौ अंठानवे दशमलव नौ एक पर बंद हुआ। वहीं निफ्टी तिरानवे अंक या शून्य दशमलव चार वहीं निफ्टी तिरानवे अंक या शून्य दशमलव चार सात फीसदी बढ़कर उन्नीस हजार आठ सौ बीस पर बंद हुआ। मालूम हो कि बीते दिन जहां लगभग एक हजार नौ सौ उनसठ शेयरों में बढ़त देखने को मिली, तो वहीं एक हजार छह सौ ग्यारह शेयर में गिरावट देखने को मिली। हालांकि इस दौरान एक सौ बीस शेयर ऐसे रहे जिसमें कोई बदलाव देखने को नहीं मिला। अगर हम बीते दिन के टॉप गेनर की बात करें तो Coal India, NTPC, BPCL, Tata Motors और लार्सन एंड टुब्रो शामिल रहे। वहीं अगर टॉप लूजर की बात करें तो उसमें UPL, Eicher Motors, Apollo Hospital, ITC और अल्ट्राटेक सीमेंट समेत शामिल रहे। मालूम हो कि सेंसेक्स के 30 शेयरों में से 21 में तेजी देखने को मिली, तो वहीं निफ्टी के 12 शेयरों में 11 में बढ़त देखने को मिली। हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल और उससे जुड़े जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, बिहार पुलिस, दरोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, बिहार स्पेशल, विज्ञान, करंट अफेयर्स और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांचों सवाल में आपने कितना सही उत्तर दिया, कृपया करके यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं। हमारा पहला सवाल है, हाल ही में किसने एक सौ बत्तीसवां डूरंड कप 2023 का खिताब जीता है? Option A North East United SC, option B Bodoland FC, option C Mohun Bagan Super Giant, option D Rajasthan United.
इसका सही उत्तर है option C Mohun Bagan super giant. अगला सवाल, हाल ही में मत्स्य पालन के लिए केसीसी पर राष्ट्रीय सम्मेलन कहाँ में आयोजित किया गया है? Option A Mumbai, option B Kolkata, option C Chennai, option D Orissa. इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए मुंबई। अगला सवाल, हाल ही में किसको गुयाना देश में भारत का नया उच्चायुक्त नियुक्त किया गया है? Option A doctor K J Srinivas, option B Prabhat Kumar, option C Amit S Telang, option D इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है option C Amit S Telang. अगला सवाल, nalanda के सराय टीला में उत्खनन से निम्न में से क्या प्राप्त हुआ है? ऑप्शन ए मौर्य युग का बौद्ध विहार, ऑप्शन बी गुप्त काल का मंदिर, ऑप्शन सी पाल काल का बौद्ध विहार, ऑप्शन डी शुंग वंश का बौद्ध विहार। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी पाल काल का बौद्ध विहार। अगला सवाल, बिहार में बड़े पैमाने पर उत्खनन कार्य करवाने वाला तथा कई प्राचीन स्थलों की खोज करने वाले पुरातत्ववेत्ता निम्न में से कौन है? Option A Mortimer Wheeler, option B Dayaram Sahni, option C William Jones, option D Cunningham. इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी कनिंघम। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है कुश कुमार यादव, नुन्नू गोलू कुमार, विकास दास, मोहम्मद फहीम, मोहम्मद सकीर हुसैन, अनवर करीम खान, आकांक्षा यादव, मधुलता, राजकिशोर महतो, धर्मेंद्र कुमार, राम नरेश कुमार, राजीव कुमार, विकी कुमार, रूहानी, अतीक खान, पंकज कुमार दास, नूतन कुमारी। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आप अपने स्ट्रेस को कम करने के लिए क्या-क्या करते हैं? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार की तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।